पहला क्वेश्चन है, चुनाव में अपना मत देने की क्रिया वाक्यांश के लिए एक शब्द होगा। चुनाव में अपना मत देने की क्रिया वाक्यांश के लिए एक शब्द है, ऑप्शन सी मतदान। क्वेश्चन नंबर दो है, निम्न से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। इनमें से आपको आविष्कार की शुद्ध वर्तनी बतानी है कि आविष्कार की शुद्ध वर्तनी कौन सी है। तो इसकी शुद्ध वर्तनी है ऑप्शन सी की। क्वेश्चन नंबर तीन है, दिए गए शब्द का विलोम चुने। आपको शोक का विलोम बताना है कि शोक का विलोम क्या होगा। तो शोक का विलोम है ऑप्शन डी हर्ष। क्वेश्चन नंबर चार है, इसमें आपको रिक्त स्थान भरना है। हिंदी द्वारा सारे भारत को एक सूत्र में डैश जा सकता है। ऑप्शन पिरोया, बांधा, डाला या फंसाया। तो इसमें आएगा हिंदी द्वारा सारे भारत को एक सूत्र में पिरोया जा सकता है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन पाँच है, नीचे दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए जिसके पास कुछ भी न हो। जिसके पास कुछ भी न हो उसे बोलते हैं अकिंचन, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर छः है, अंशु किसका पर्यायवाची है? तो अंशु पर्यायवाची है ऑप्शन डी किरण का। क्वेश्चन सात है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रस्तावित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ठंडा घड़े का पानी पिलाइए। तो इसमें आपको इसकी जगह बताना है किस शब्द का या किस वाक्य का प्रयोग करेंगे जिससे कि वाक्य शुद्ध होगा। तो इसकी जगह आएगा ऑप्शन डी घड़े का ठंडा पानी पिलाइए। क्वेश्चन नंबर आठ है, दिए गए शब्द के समानार्थी शब्द का चयन कीजिए। आपको उन्मूलन का समानार्थी बताना है कि उन्मूलन का समानार्थी क्या होगा। तो इसका समानार्थी है उखाड़ फेंकना, ऑप्शन सी। क्वेश्चन नंबर नौ है, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रस्तावित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। मकान गिर जाने का संदेह है, तो इसमें आपको रेखांकित बदलना है, संदेह की जगह बताना है किस शब्द का प्रयोग करेंगे जिससे कि वाक्य शुद्ध होगा। तो संदेह की जगह आएगा डर, ऑप्शन ए, मकान गिर, गिर जाने का डर है।
क्वेश्चन नंबर दस है, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसे देखा नहीं जा सकता। जिसे देखा नहीं जा सकता वाक्यांश के लिए एक शब्द है अदृश्य, ऑप्शन ए। क्वेश्चन ग्यारह है, इनमें से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है। इनमें से आपको संन्यास की शुद्ध वर्तनी बतानी है कि संन्यास की शुद्ध वर्तनी कौन सी है। तो संन्यास की शुद्ध वर्तनी है ऑप्शन सी की। क्वेश्चन बारह है, सांप छचंद्र की गति होना मुहावरे का अर्थ है। सांप छचंद्र की गति होना मुहावरे का अर्थ होगा ऑप्शन सी असमंजस की स्थिति होना। क्वेश्चन तेरह है, दिए गए शब्द का विलोम चुने। आपको प्रवेश का विलोम बताना है कि प्रवेश का विलोम क्या होगा। तो प्रवेश का विलोम है निकास, ऑप्शन ए। नेक्स्ट, दिए गए वाक्य में रेखांकित अंश को प्रस्तावित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। गुरुजनों पर श्रद्धा करो, तो इसमें आपको रेखांकित बदलना है, तो इसकी जगह आएगा गुरुजनों पर श्रद्धा रखो, ऑप्शन सी। क्वेश्चन पंद्रह है, इसमें आपको खाली स्थान भरना है। विफलता का कारण अध्ययन पद्धति का डैश होता है। ऑप्शन है दोष, आदर्श, विस्तार या समुचित। तो इसमें आएगा विफलता का कारण अध्ययन पद्धति का दोष होता है, ऑप्शन ए। क्वेश्चन सोलह है, दिए गए वाक्य के किस भाग में त्रुटि है? उनके निधन से देश की अपूर्णीय क्षति हुई है। तो इसमें आपको बताना किस भाग में त्रुटि है। तो त्रुटि है ऑप्शन ए में, इसमें क्षति की वर्तनी गलत दी गई है, क्षति लिखा जाता है इस तरह। क्वेश्चन सत्रह है, दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई त्रुटि है। इस बात के कहने में किसी को संकोच नहीं होगा या कोई त्रुटि नहीं है। तो इसमें त्रुटि है के में, के की जगह आएगा को। इस बात को कहने में किसी को संकोच नहीं होगा। क्वेश्चन अठारह है, इसमें आपको खाली स्थान भरना है। राम ने मुझे पुस्तक डैश की। ऑप्शन समर्पित, समर्पण, वितरित या प्राप्त। तो इसमें आएगा राम ने मुझे पुस्तक समर्पित की, ऑप्शन ए।
क्वेश्चन उन्नीस है, आंखों में सरसों फूलना इस मुहावरे का अर्थ है। आंखों में सरसों फूलना इस मुहावरे का अर्थ होगा विवेक न होना, ऑप्शन ए। लास्ट क्वेश्चन है जिसका आपको देना है, आरवी भाव का विपरीतार्थक शब्द है।